Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका zoology का पोर्शन, ठीक है, जिसमें आपका क्वेश्चन नंबर 21 जो कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21, ठीक है, जो कि आपका zoology का पोर्शन है 21। अब से हमने 20 तक, ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप को डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे 21 क्वेश्चन के बारे में, ठीक है, जो कि आपसे पूछ रहा है हार्मोन्स की क्रियाविधि को समझाइए, ठीक है। क्या बताना है आपको? हार्मोन्स की क्रियाविधि, यानी कि किस तरह से आपके हार्मोन्स कार्य करते हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। इससे पहले हमने थायराइड ग्रंथि को पढ़ा था। Describe the mechanism of hormone action, ठीक है, हार्मोन्स की क्रियाविधि को आपने समझाना है, यानी कि लॉन्ग में आपको इसका आंसर लिखना है, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Bsc 2nd semester की, Bsc 2nd semester की। चलिए शुरू करते हैं कि हार्मोन्स की क्रियाविधि ये किस तरह से जो है वर्क करते हैं। हार्मोन्स लक्ष्य कोशिकाओं की क्रियाशीलता को प्रभावित करते हैं, ठीक है। जो लक्ष्य कोशिकाएं होती हैं उनकी क्रियाशीलता को, यानी कि उनकी एक्टिविटी को, उनके कार्य करने की दर को या तो घटा देते हैं या बढ़ा देते हैं, ठीक है, इंक्रीज कर देते हैं और डिक्रीज कर देते हैं, ठीक है। मोस्टली क्या कर देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं और उनमें उपापचय की दर से वृद्धि करते हैं, ठीक है। किसकी? उपापचय की दर से उनमें क्या करते हैं, वृद्धि करते हैं, ठीक है। ऑक्सीडेशन और क्या होता है उनमें, रिडक्शन, ठीक है। ऑक्सीडेटिव और रिडक्टिव रिएक्शन की दर को हम क्या कहते हैं, उपापचय। तो इन्हीं से क्या करते हैं, वो उसमें वृद्धि करते हैं, ठीक है। ऑक्सीडेशन होता है या आपका अपचयन होगा। एक ही हार्मोन का शरीर की सभी कोशिकाओं पर प्रभाव नहीं होता, ठीक है। कोई एक स्पेशली हार्मोन्स ऐसा नहीं होगा जो शरीर की सभी कोशिकाओं पर अपना असर दिखाए, ठीक है, या प्रभाव दिखाए। किंतु एक हार्मोन की लक्ष्य कोशिकाएं कई प्रकार की हो सकती हैं। अब जो आपका एक हार्मोन है उसकी लक्ष्य कोशिकाएं, ठीक है, उसकी लक्ष्य कोशिकाएं आपकी कई तरह की हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन अभी क्या लिखा था, एक ही हार्मोन शरीर की सभी कोशिकाओं पर प्रभाव नहीं डालता है, ठीक है। कोई एक हार्मोन ले लो, ये शरीर की सभी कोशिकाओं पर जो है प्रभाव को नहीं डालेगा, ठीक है। लेकिन कह रहा है एक हार्मोन की लक्ष्य कोशिकाएं कई प्रकार की हो सकती हैं। एक ही हार्मोन है, इसकी जो लक्ष्य कोशिकाएं हैं वो आपकी अलग-अलग हो सकती हैं, ए बी सी डी मान लो कुछ इस तरह की, ठीक है, डिफरेंट टाइप की। तथा कह रहा है विभिन्न प्रकार की लक्ष्य कोशिकाओं पर एक ही हार्मोन अलग-अलग प्रकार की क्रियाओं को प्रभावित करता है, ठीक है। जो आपकी अलग-अलग कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, विभिन्न प्रकार की लक्ष्य कोशिकाएं होती हैं, उन पर कह रहे हैं एक ही हार्मोन अलग-अलग तरह से उन क्रिया, उनकी क्रियाओं को जो है प्रभावित करता है, उनकी जो एक्टिविटीज होती हैं उनको प्रभावित करता है, ठीक है, इंक्रीज और डिक्रीज। हार्मोन्स कोशिकाओं की सक्रियता को बढ़ाने का, बढ़ाने का कार्य निम्नलिखित तीन विधियों से करते हैं, ठीक है। तो हार्मोन्स का मोस्टली काम क्या होता है कि जो आपके कोशिकाएं हैं, ठीक है, कोशिकाएं हैं जो आपके बॉडी के अंदर, उनकी क्रियाशीलता को या उनकी सक्रियता को बढ़ाने का काम करते हैं। वो कुछ विधियां नीचे दे, दे रखी हैं, उनको हम पढ़ेंगे। कह रहे हैं इनकी क्रियाविधि हार्मोन्स को रासायनिक प्रकृति पर निर्भर होती है, ठीक है। इनकी जो क्रियाविधि है या मैकेनिज्म है हार्मोन्स की, ठीक है, वो किस पर डिपेंड करती है, केमिकल नेचर पर, ठीक है, रासायनिक प्रकृति पर जो है डिपेंड करती है। कह रहा है जीन स्तर पर प्रोटीन संश्लेषण को प्रभावित करके, ठीक है, क्या है, जीन स्तर पर प्रोटीन संश्लेषण को प्रभावित करके, यानी कि जो प्रोटीन का संश्लेषण होता है या प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है कब, जीन स्तर पर, ठीक है, जीन स्तर पर प्रोटीन का संश्लेषण होता है या फॉर्मेशन होता है, उसको प्रभावित करके, ठीक है, उसमें कुछ परिवर्तन करके, ठीक है, तो क्या होगा भाई, द्वितीय संदेशवाहक के माध्यम से कोशिका की कार्यकी को प्रभावित करके कोशिका कला की परम पारगम्यता को बदलकर कोशिका की कार्यकी को प्रभावित करके, ठीक है, क्या लिखा है, कह रहा है जो द्वितीय संदेशवाहक होता है, ठीक है, यानी कि एम आर एन ए जिसे हम मैसेंजर आर एन ए कहते हैं, तो द्वितीय संदेशवाहक के माध्यम से कोशिका की कार्यकी को प्रभावित कर देता है। जो कोशिका अपना काम कर रही, वर्क कर रही है, उसको क्या कर देता है, ये इफेक्टिव कर देता है, ठीक है, प्रभावित कर देता है और कोशिका कला की पारगम्यता को बदल देता है, जिससे आपकी कोशिका की कार्यकी क्या हो जाती है, प्रभावित हो जाती है, ठीक है। पारगम्यता यानी कि कोशिका के अंदर या बाहर आने जाने वाले पदार्थों की क्रिया को कहते हैं पारगम्यता, ठीक है, पदार्थ आ सकते हैं और जा सकते हैं। वन हो जाएगा आपका change of metabolism of gene level, ठीक है, क्या जीन लेवल पर मेटाबॉलिज्म का परिवर्तन किस तरह से होगा, कह रहे हैं स्टेरॉयड हार्मोन तथा थायराइड ग्रंथि हार्मोन्स लिपिड में घुलनशील होते हैं। कौन कौन से आपके स्टेरॉयड हार्मोन जो होते हैं और थायराइड ग्रंथि हार्मोन, यानी कि थायराइड ग्रंथि से जो आपके हार्मोन स्रावित होते हैं, ये सभी कैसे होते हैं, लिपिड में घुलनशील होते हैं, यानी कि लिपिड में घुल जाते हैं, ठीक है। ये लक्ष्य कोशिकाओं की कोशिका कला के फास्फोलिपिड स्तर में से पारित होकर सीधे कोशिका द्रव्य में प्रवेश कर जाते हैं। कहाँ से, जो आपकी लक्ष्य कोशिकाएं हैं, ठीक है, उनके कोशिका कला से, ठीक है, या कोशिका कला से जिसे हम साइटोप्लाज्म के नाम से जानते हैं, उसके फास्फोलिपिड स्तर में से, ठीक है, कहाँ जाएंगे, फास्फोलिपिड में जाएंगे, वहां से कहाँ पहुंच जाएंगे, सीधे कोशिका द्रव्य में प्रवेश कर जाते हैं, ठीक है, जहां से विशिष्ट ग्राही प्रोटीन अणु से जुड़कर हार्मोन प्लस ग्राही प्रोटीन संकर बनाते हैं। क्या बनाते हैं, हार्मोन्स भाई जुड़कर क्या बनाएंगे, हार्मोन प्लस ग्राही प्रोटीन। तो ये दोनों आपके क्या बन जाएंगे, हार्मोन और ग्राही प्रोटीन मिलकर क्या बनाएंगे, आपके संकर बना लेते हैं, ठीक है, संकर या कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं। ये संकर अणु, ठीक है, ये आपके जो संकर अणु अब बने हुए हैं, ये क्या होंगे, ओ नो, बिल्कुल गलत।
पहुंच गए हम आगे। ये जो आपके संकर अणु हैं, ये संकर अणु कोशिका के केंद्रक से पहुंचकर लुप्त जीन या जीन्स को सक्रिय कर देते हैं, ठीक है। अब जो आपकी संकर अणु बने हैं, जो कि किससे बने हैं आपके हार्मोन प्लस प्रोटीन से, ठीक है, ग्राही प्रोटीन से जो आपके संकर अणु बने हैं, ये क्या करते हैं, कोशिका के केंद्रक से पहुंचकर लुप्त जीन को, किसको, जो आपका जीन था वो कैसा था, लुप्त था या इनएक्टिव था, उसको कैसा कर देते हैं, सक्रिय कर देते हैं या एक्टिव कर देते हैं। अब वह प्रॉपरली फंक्शन करने लगता है। कह रहा है इनसे बने एमआरएनए ट्रांसक्रिप्ट अणु कोशिका में विशिष्ट प्रोटीन्स का संश्लेषण प्रारंभ करते हैं। किससे बने हुए आपके एमआरएनए, ठीक है, जिसे हम मैसेंजर आरएनए कहते हैं, ठीक है, मैसेंजर आरएनए, ठीक है, या संदेश वाहक राइबोन्यूक्लिक एसिड के नाम से इसको हम जानते हैं। इसका काम होता है संदेश देना। तो ये क्या होते हैं, कोशिका में विशिष्ट प्रोटीन का संश्लेषण प्रारंभ करते हैं। कौन, आपके आरएनए का काम होता है, ठीक है, जो कोशिका के उपापचय को प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो कोशिका के मेटाबॉलिज्म को ये क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं, ठीक है। ये आपका दे रखा है structure. Action of steroid hormone on on target cell, ठीक है, लक्ष्य कोशिका पर, किस पर, वे लक्ष्य कोशिका पर, ठीक है, लक्ष्य कोशिका पर किसका इफेक्ट, किसका इफेक्ट है आपका, एक्शन ऑफ स्टेरॉयड हार्मोन्स, ठीक है, स्टेरॉयड हार्मोन का लक्ष्य कोशिका पर जो है क्रिया, ठीक है, किस तरह से होती है। तो यहाँ पर आपका दे रखा है एस्टेरोजन आपका क्या है, एक तरह का ये आपका हार्मोन है, क्या है आपका हार्मोन है, ठीक है, एस्टेरोजन, ठीक है, क्या है आपका एक तरह का हार्मोन है, ठीक है, जो कि आपका फीमेल सेक्स हार्मोन होता है। तो ये आपका कहाँ चला जाएगा, ये मान लो आपकी क्या है, कोई एक कोशिका है, ठीक है, क्या है ये आपकी एक सेल है, ठीक है, टारगेट सेल, ठीक है, लक्ष्य कोशिका ऐसे हम कह सकते हैं। क्या है आपकी ये लक्ष्य कोशिका या टारगेट सेल, ठीक, ये आपकी लक्ष्य कोशिका है या टारगेट सेल है। तो ये आपका क्या होगा, ये आपका एस्ट्रोजन क्या होगा, हार्मोन्स होगा, जो कि आपका कहाँ जाएगा भाई, कोशिका के अंदर एंटर कर जाएगा, ठीक है, कोशिका के अंदर क्या कर जाएगा, ये एंटर कर जाएगा, ठीक है। एंटर करने के बाद कोशिका में इसको कुछ रिसेप्टर मिलेंगे जो इनको ग्रहण कर लेते हैं, ठीक है, रिसेप्टर इनको क्या कहते हैं हम, ग्राही। इनका काम क्या होता है, जो कोशिका के अंदर आपका हार्मोन जाएगा उसको ये ग्रहण कर लेते हैं या पकड़ लेते हैं, ठीक है।
तो ये क्या है आपका रिसेप्टर, ठीक है, जो कि पहले से आपका फोर एस है, इसे हम चार गुणन भी कह सकते हैं। उसके बाद जो आपका हार्मोन्स आया था वो इसने क्या कर, कर लिया, पकड़ लिया, ठीक है। ये आपका क्या है, हार्मोन, ठीक है, क्या है आपका हार्मोन, और बाकी आपका ये क्या है, रिसेप्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो हार्मोन और रिसेप्टर यानी कि हार्मोन और ग्राही जो आपके होंगे, ये दोनों मिलकर क्या बना लेते हैं, ये दोनों मिलकर बना लेते हैं संकर। क्या बना लेते हैं भाई, ये आपका हार्मोन आ गया और ये आपका ऐसा हो गया आपका फाइव गुणित हो गया, ठीक है। तो अब ये क्या बन जाएगा आपका एस्ट्रोजन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स, क्या बन जाएगा ये आपका एक तरह का संकर अणु बन जाएगा। क्या बन जाएगा आपका, संकर अणु बन जाएगा, ठीक है। अब संकर अणु के बाद इनको कोशिका में क्या मिलेगा, कोशिका में इनको न्यूक्लियस मिलेगा, ठीक है। क्या है आपका ये न्यूक्लियस है, जिसमें आपका आरएनए और डीएनए, ठीक है, क्या है आरएनए और डीएनए, ठीक है। तो ये आपका क्या है, ये संरचना आपकी क्या है, डीएनए की है, ठीक है, कुछ इस तरह से ये डीएनए आपका। और दूसरा क्या है आपका, ये डीएनए नीचे जाके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका आरएनए, ठीक है, मैसेंजर न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है, संदेश वाहक इसको न्यूक्लिय राइबोन्यूक्लिक अम्ल के नाम से जानते हैं, जो फर्दर किसमें डिवाइड हो जाएगा, छोटे छोटे, ठीक है, तंतु टाइप प्रोटीन्स में ये डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो जगह है आपका, ये जो स्थान है, इसे हम कहते हैं राइबोसोम। क्या कहते हैं, राइबोसोम, ठीक है। राइबोसोम्स का काम क्या होता है, प्रोटीन के संश्लेषण के लिए जगह प्रोवाइड कराना, ठीक है। ये क्या करता है, स्पेस, स्पेस प्रोवाइड कराता है प्रोटीन के संश्लेषण के लिए। तो अब ये जहाँ से हमको आर एन ए के, ठीक है, एम आर एन ए के जो तंतु मिलेंगे, ठीक है, किसके, एम आर एन ए के, ये और प्लस आपके सेल में क्या होगा, अमाइनो एसिड्स, क्या होगा, अमाइनो एसिड्स। तो ये आरएनए के तंतु और अमाइनो एसिड, ये कहाँ पर आपके राइबोसोम पे जाकर क्या बना लेंगे, ये प्रोटीन का फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है। राइबोसोम पर जाकर दोनों क्या कर लेंगे, प्रोटीन का फॉर्मेशन जो है कर लेंगे, और यहाँ से न्यू प्रोटीन जो है आपका बन जाएगा, ठीक है। तो सेल में इस तरह से प्रोटीन का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है, प्रोटीन, ठीक। तो ये तो था आपका क्या, action of steroid hormone on target cell, ठीक है। तो ये इन्होंने एक कोशिका ले ली थी जिस पर स्टेरॉयड हार्मोन की क्रिया को देखा था, क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो वहां से क्या बन गया आपका, प्रोटीन का फॉर्मेशन हो गया, ठीक। कह रहा भारतीय वैज्ञानिक जीपी तलवार ने टालवर ने 1964 के अनुसार स्टेरॉयड हार्मोन का प्रोटीन के साथ संयोग कैल्शियम आयनों की उपस्थिति में होता है, ऐसा देखा था इन्होंने। कहा था किसने, जो आपके भारतीय वैज्ञानिक थे जीपी टालवर, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा था कि जो आपके स्टेरॉयड स्टेरॉयड हार्मोन्स होते हैं उनका प्रोटीन के साथ कैल्शियम आयनों की उपस्थिति में संयोग होता है, ठीक है, किसके साथ, कैल्शियम आयनों की उपस्थिति में, ठीक है।
थायराइड ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन की स्टेरॉयड हार्मोन के आधार पर लिपिड्स में विलय होने के कारण कोशिका का कला में से पारित होकर कोशिका द्रव्य में पहुँचते हैं। कहाँ से? कोशिका कला में से पारित होकर कहाँ पहुँच जाते हैं? कोशिका द्रव्य में पहुँच जाते हैं, ठीक है, आपके स्टेरॉयड हार्मोन्स। चूंकि इनके ग्राही प्रोटीन्स के केंद्रक से डीएनए के साथ, किसके साथ में? प्रोटीन के केंद्रक से डीएनए के साथ होते हैं, ठीक है, किसके साथ होते हैं? इनके जो रिसेप्टर होते हैं वो किसके साथ होते हैं? प्रोटीन केंद्रक से डीएनए के साथ होते हैं। ये सीधे केंद्रक में पहुंचकर क्या करते हैं? विशिष्ट जीन को उत्प्रेरित करते हैं, ठीक है। अब ये कहाँ पहुँच जाते हैं? सीधे आपके सीधे केंद्रक में पहुँच जाते हैं या न्यूक्लियस में पहुँच जाते हैं, जहाँ पर जाकर क्या करते हैं? ये विशिष्ट केंद्र, विशिष्ट जीन्स को उत्प्रेरित कर देते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट ये हो गया आपका। सेकंड है changes in cell metabolism through second messenger, ठीक है। अब आपका द्वितीय संदेशवाहक के कारण, ठीक है, क्या होगा? मेटाबॉलिज्म में कुछ परिवर्तन होंगे, ठीक है। Changes in changes in cell metabolism through second messenger, इसमें क्या होगा कि प्रोटीन हार्मोन तथा कैटिलो कैटिकोलेमिन हार्मोन लक्ष्य कोशिकाओं की कोशिका कला में से पारित नहीं हो सकते हैं, ठीक है। कौन कौन से? कह रहा है प्रोटीन हार्मोन तथा आपका क्या है? कैटिकोलेमिन, ठीक है, कैटिकोलेमिन हार्मोन, ठीक है। तो ये दो तरह के हार्मोन्स है आपके, प्रोटीन हार्मोन्स और कैटिकोलेमिन हार्मोन। कह रहा है लक्ष्य कोशिकाओं, लक्ष्य कोशिका कला में से ये पारित नहीं हो सकते, ठीक है, लक्ष्य कोशिका कला से बाहर नहीं जा सकते। अतः इन हार्मोन्स के ग्राही प्रोटीन लक्ष्य कोशिका की कोशिका कला पर स्थित होते हैं। अब ये जो आपके प्रोटीन्स हैं, ठीक है, इन हार्मोन्स के प्रोटीन, कौन कौन से हार्मोन्स के प्रोटीन? आपका एक क्या है प्रोटीन हार्मोन, दूसरा क्या है कैटिकोलेमिन हार्मोन। इनके जो प्रोटीन्स होते हैं वो लक्ष्य कोशिका की कोशिका कला पर स्थित होते हैं। कहाँ होते हैं? कोशिका कला पर स्थित होते हैं, ठीक है। प्रोटीन, ग्राही प्रोटीन ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन होते हैं, ठीक है। ग्राही प्रोटीन आपके कैसे होते हैं? ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है? ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन। तो ये क्या करते हैं? ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन कोशिका की संपूर्ण को फैलाते हैं, ठीक है। ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन, इनका काम क्या होता है? भी कोशिका की संपूर्णता को फैलाते हैं। किसकी? कोशिका की, मतलब कोशिका आपकी कितनी फैल सकती है, कितनी बड़ी हो सकती है, ठीक है। कोशिका की संपूर्णता, संपूर्णता को इनका काम होता है फैलाना, ठीक है। कोशिका की संपूर्णता को फैलाते हैं कौन? ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन, मतलब कोशिका आपकी कितनी बड़ी हो सकती है, ठीक है। कह रहा हार्मोन एवं ग्राही प्रोटीन संकर बनते ही या तो कोशिका कला की चयनात्मक पारगम्यता प्रभावित होती है, ठीक है। क्या है भाई, जैसे ही आपका हार्मोन और प्रोटीन ग्राही, हार्मोन और ग्राही प्रोटीन, ठीक है, अभी हमने देखा था रिसेप्टर और क्या था आपका हार्मोन्स था, ठीक है। संकर बनते ही क्या करते हैं, इनसे जब संकर बनेगा, ठीक है, तो क्या होगा, या तो कोशिका कला की चयनात्मक पारगम्यता प्रभावित होती है, ठीक है। क्या होगा भाई, यहाँ पर जब संकर बनेगा तो क्या होगा, जो आपकी कोशिका कला है इसकी जो चयनात्मकता है, ठीक है, क्या है आपकी चयनात्मकता, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगी, प्रभावित हो जाएगी, ठीक है। अतः कोशिका कला की भीतरी सतह पर क्या होगा, कोशिका कला के जो भीतर वाली सतह है, ठीक है, ये मान लो कोशिका है तो इसके अंदर वाली सतह पर साइक्लिक एएमपी नामक पदार्थ बनता है, ठीक है। क्या बन जाएगा आपका, साइक्लिक एएमपी, क्या बन जाएगा, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट नाम का आपका पदार्थ बन जाएगा, ठीक है। एडिनोसिन, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, ठीक है, वो भी कैसा होगा आपका, चक्रीय, कैसा होगा, चक्रीय एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट नाम का आपका एक पदार्थ बन जाएगा, ठीक है। कह रहा है जो द्वितीय संदेशवाहक अथवा अंतःकोशिकीय दूत, ठीक है, या तो द्वितीय संदेशवाहक होगा या अंतःकोशिकीय दूत का कार्य करता है। किसकी तरह, अंतःकोशिकीय दूत, यानी कि कोशिका के अंदर दूत का कार्य, मतलब सूचनाओं को इधर उधर भेजने का कार्य करेगा आपका कौन, सी ए एम पी, ठीक है, जिसे हम साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट के नाम से जानते हैं। कह रहा है इसी कारण इस विधि द्वारा हार्मोन की क्रियाविधि को द्वितीय संदेशवाहक विधि कहते हैं। क्या कहते हैं, द्वितीय संदेशवाहक विधि, विधि कहते हैं, ठीक है। तो ये आपकी विधि इसमें दे रखी है स्ट्रक्चर में, देख लो थोड़ा सा। ओ नो नो, बस बस, ये है आपका role of cyclic AMP in hormone action, ठीक है, यानी कि हार्मोन्स की क्रिया में जो आपका साइक्लिक एएमपी होता है इसका क्या रोल है, ठीक है, C Y C L I C, cyclic AMP, ठीक है, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, ठीक है, इसका रोल क्या होता है, ठीक है, किसमें, हार्मोन एक्शन में। तो ये आपका क्या है, ये आपका कोई सेल है, क्या है आपका कोई टारगेट सेल है जिसे हम लक्ष्य कोशिका कहते हैं। क्या कहते हैं? लक्ष्य कोशिका या टारगेट सेल के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये क्या है, इसकी मेम्ब्रेन है, ठीक है। क्या है इसकी? मेम्ब्रेन या कोशिका कला, ठीक है, या कोशिका भित्ति इसे हम कहते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें क्या होगा आपका एंडोक्रेन, एंडोक्राइन ग्लैंड, ठीक है, कौन सी? एंडोक्राइन ग्लैंड होगी। एंडोक्राइन ग्लैंड की अगर हम बात करें तो ये आपकी अंतःस्रावी होती है। कैसी होती है? अंतःस्रावी ग्रंथि। अंतःस्रावी ग्रंथि मीन्स ये जो एंजाइम सिक्रेट करती हैं, ठीक है, वो डायरेक्ट आपके किसमें सिक्रेट करती हैं? वो सीधे आपके ब्लड में, किसमें? ब्लड में, ठीक है, सीधे ब्लड में ये एंजाइम का सिक्रेट करती हैं या एंजाइम को उत्सर्जित कहाँ करती है? सीधे ब्लड में करती है। उन्हें हम कहते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड या अंतःस्रावी ग्रंथि के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये क्या करेगा भाई? रिलीज करेगा। क्या करेगा? रिलीज करेगा किसको? हार्मोन को, ठीक है। तो एंडोक्राइन ग्लैंड ने क्या करा भाई? हार्मोन्स जो है रिलीज करा, ठीक है। तो ये क्या है आपका फर्स्ट मैसेंजर, कैसा है आपका? प्रथम संदेशवाहक, कैसा है? प्रथम संदेशवाहक, ठीक है। अब, अब इस ये क्या करेगा, ये आपका ब्लड प्लाज्मा में जाएगा, ठीक है। यानी कि जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स है वो जो आपका रिलीज करेगा हार्मोन्स, वो सीधे कहाँ जाता है? आपका ब्लड में जाता है, ठीक है। तो ब्लड में जाएगा और यहाँ पर क्या होगा आपका एक रिसेप्टर मॉलिक्यूल होगा, ठीक है। सेल के अंदर क्या होगा? एक रिसेप्टर मॉलिक्यूल, ठीक है। ये आपका क्या है? रिसेप्टर मॉलिक्यूल है, ठीक है। और एंजाइम क्या होगा आपका? एडेनिल साइक्लेज, ठीक है। कौन सा एंजाइम होगा यहाँ पर आपका? एडेनिल साइक्लेज नाम का एंजाइम होगा, ठीक है, रिसेप्टर के साथ में, ठीक है। अब, अब ये कहाँ जाएगा भाई? अब ये चला जाएगा आपका सेल के अंदर, ठीक है, जिसे हम भीतरी भित्ति कहते हैं, ठीक है, या अंतः भित्ति के नाम से इसे हम जानते हैं, ठीक है। अब ये कहाँ जाएगा? उसमें चला जाएगा, ठीक है, अंतः भित्ति में आपका, ठीक है, रिसेप्टर, और रिसेप्टर पे आपका क्या है? हार्मोन है, ठीक है। क्या है आपका? हार्मोन को लेकर रिसेप्टर कहाँ चला जाएगा आपका? अंतः भित्ति में चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये जो आपका एटीपी है, ठीक है, एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के नाम से इसको जानते हैं, एडिनो सॉरी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, फॉस्फेट, ठीक है, एटीपी। अब ये एटीपी क्या करेगा, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका, एट सी ए एम पी, ठीक है, किसमें, साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट में, किसमें, साइक्लिक एडिनोसिन और मोनोफॉस्फेट। पहले कितना था, ट्राइफॉस्फेट, अब ट्राइफॉस्फेट से इसमें दो फास्फेट आपके जो है बाहर निकल गए, ठीक है, दो फास्फेट आपके एग्जिट कर गए, ठीक है, दो फास्फेट के ग्रुप आपके बाहर निकल गए। अब क्या बचेगा, केवल एक मोनो। पहले कितना था आपका, थ्री फास्फेट, यानी कि जो फास्फेट था वो कितने लगे हुए थे आपके, तीन लगे हुए थे, ठीक है। अब रहे कितने गए, मोनो, यानी कि एक ही फास्फेट लगा रह गया, बाकी दो फास्फेट जो है आपके बाहर निकल गए, इसलिए क्या हो जाएगा आपका मोनोफॉस्फेट, ठीक है, ए एम पी, ठीक है, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट होगा कैसा आपका, चक्रीय बन जाएगा, ठीक है, यहाँ से कैसा बन जाएगा आपका, चक्रीय मोनो एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट का निर्माण यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। अब, अब ये जो आपका चक्रीय एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट होता है, ये क्या करता है, एक्टिवेशन ऑफ एंजाइम, ये एंजाइम की क्रियाशीलता को बढ़ा देता है, ठीक है, क्या कर देता है, एक्टिवेशन ऑफ एंजाइम, ठीक है, यानी कि एंजाइम की क्रियाशीलता को या कार्य करने की क्षमता को क्या कर देता है, बढ़ा देता है। और उसी के साथ हमें जो है फिजियोलिक, फिजियोलॉजिकल इफेक्ट देखने को मिलते हैं, या शारीरिक परिवर्तन जिसे हम कहते हैं, शारीरिक प्रभाव जिसे हम कहते हैं, वो हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट और क्या होगा, जब इसमें आपका फास्फो <clears throat> डाइएस्ट्रेज नाम का एंजाइम होगा in the presence of magnesium ion, ठीक है, फास्फो डाइएस्ट्रेज नाम का एंजाइम जिसमें क्या लगा रहेगा आपका मैग्नीशियम आयन की उपस्थिति में, ठीक है, किसकी, मैग्नीशियम आयन की उपस्थिति में ये क्या करता है, इनएक्टिवेशन कर देता है, ठीक है, टू फाइव ए एम पी, ठीक है, किसको, फाइव ए एम पी को, यानी कि एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट को क्या कर देता है, ये इनएक्टिवेट कर देता है और वो कार्य करना अपना बंद कर देता है, ठीक है। तो इस तरह से ये हार्मोन्स क्या करते हैं, प्रभावित कर देते हैं, ठीक है, एंजाइम की क्रियाशीलता को प्रभावित कर देते हैं, या तो बढ़ा देंगे रेट को या क्या कर देंगे, उसकी क्रियाशीलता को कम कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये था आपका आज का क्वेश्चन नंबर 21, जिसमें आपके हार्मोन्स की क्रियाविधि को पूछा गया था, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि समझ में आया होगा, इसको एक दो बार आप और देख लेना, अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। तो <clears throat> बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching and share the video.